जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आज जानते हैं सर्दियों से जुड़े हुए छह वास्तु दोषों के बारे में, जो कि हम भूलवश या फिर अज्ञानतावश कर जाते हैं। अगर आप ये करते हैं तो आगे आने वाले जीवन में आपके परेशानी उत्पन्न हो सकती है। तो थोड़ा सा बच के सर्दियों में खास करके आप इन छह बातों का खास करके ध्यान रखें। सर्दियों का मौसम कई लोगों को बहुत पसंद होता है। ये मौसम आते ही लोगों का लाइफस्टाइल एकदम से चेंज हो जाता है, क्योंकि ये मौसम हमारे जीवन और परिवेश में बदलाव लेकर आता है। इसलिए vastushastra में इसका विशेष महत्व बताया गया है। वास्तु के अनुसार सर्दी के मौसम में घर के रखरखाव को लेकर के कुछ खास बातों पर ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। इस मौसम में वास्तु से जुड़ी हुई गलतियां आपको भारी पड़ सकती हैं, तो आप खास करके इस मौसम में इन छह वास्तु से जुड़ी हुई बातों का ध्यान रखिए। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। vastushastra के अनुसार चमकती जो धूप है वो सकारात्मकता का प्रतीक होती है। ये कहा जाता है कि जहाँ जहाँ सूर्य देव की किरणें पहुँचती हैं, उनकी रोशनी पहुँचती है, वहाँ कभी भी नकारात्मक ऊर्जा दस्तक नहीं देती। इसीलिए सर्दियों में भी आप अपनी खिड़कियों पर मोटे पर्दे लगाने से बचें। बेहतर होगा कि आप इन्हें खुला ही रहने दें। अगर आप ठंडी हवा से बचना चाहते हैं तो आप इन्हें बंद कर सकते हैं, लेकिन शीशे के पार से प्रकाश को अंदर आने से बिल्कुल भी ना रोकें। ये बिल्कुल भी ठीक बात नहीं है, क्योंकि रोशनी घर के हर कोने में हर जगह ज़रूर आनी ही चाहिए। ठंड के मौसम में अपनी बेडशीट, सोफ़ा या फिर पर्दों का अगर जो रंग है वो लाल या गुलाबी अगर आप रख सकें तो आप वो रखें। आप चाहें तो इस रंग की क्रॉकरी भी घर में ला के रख सकते हैं। ये रंग बहुत ही शुभ माना जाता है वास्तु के अनुसार। इससे घर के सदस्यों में और रिश्तेदारों में जो संबंध है वो हमेशा ही अच्छे बने रहते हैं और घर में अगर कलह कलेश का माहौल है तो वो भी कम हो जाता है। आपने घर के किचन में गर्म तासीर वाली चीज़ों को आपको ज़रूर शामिल करना चाहिए। आप ड्राई फ्रूट्स या फिर देसी घी से बने लड्डू या खाने की दूसरी सामग्री भी आप रख सकते हैं। मैं सर्दियों की बात कर रही हूँ। इस मौसम में आप चने या फिर गुड़ जैसी शरीर को गर्म रखने वाली चीज़ें भी आपको ज़रूर से किचन में रखनी चाहिए। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है। ठंड के मौसम में अपने घर में सफ़ेद रंग की लाइटों की बजाय पीले रंग की लाइटों का आपको इस्तेमाल करना चाहिए। इसे एक वार्म कलर माना जाता है, इसे गर्म रंग माना जाता है, जो ठंड के समय में अपने उजाले से सकारात्मकता फैलाने का काम करती है। खास तौर पर घर के उन कोनों पर इस रंग का आप इस्तेमाल ज़रूर करें, इस रंग की लाइटें आप ज़रूर से लगाएं जहाँ पर भी ज़्यादा अंधेरा रहता है। देखिए, घर के हर कोने में तो उजाला या फिर सूर्य की रोशनी नहीं आ सकती, लेकिन अगर हम वहाँ पर पीले रंग की लाइट का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर भी सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ सकता है। आपने बहुत से लोगों के घर में सर्दी से बचने के लिए अंगीठी का इस्तेमाल करते हुए आपने देखा होगा। अगर आप भी ठंड से बचने के लिए इसका इस्तेमाल करने वाले हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि इसे आप हमेशा अग्नि कोण या फिर वायव्य कोण में ही इसको आपको जलाना चाहिए, वो ज़्यादा शुभ माना जाता है। नौकरी, कारोबार या फिर निजी ज़िंदगी में अगर कोई परेशानी चल रही है या फिर परेशानियों के कारण अक्सर लोग आपने देखा होगा कि तनाव में रहने लगते हैं, अगर आपके साथ भी यही समस्या है तो सर्दियों में दक्षिण दिशा में लाल रंग की आपको नौ मोमबत्तियां जलानी चाहिए। नाइन कैंडल्स आपको इस दिशा में ज़रूर से जलानी चाहिए। दक्षिण दिशा में लाल रंग की ये नौ मोमबत्तियां जलाने से नकारात्मकता को घर से दूर रखा जा सकता है और ये आपके मन को सुकून भी ज़रूर देंगी। ये उपाय आपको छोटा ज़रूर लग रहा होगा, लेकिन एक छोटी सी ही बात है, जस्ट नौ मोमबत्तियों की बात है। लाल रंग की नौ मोमबत्तियाँ बड़ी छोटी किसी भी तरीके की हो सकती हैं। आप उसको दक्षिण दिशा में एक बार जला करके ज़रूर देखें, आपको ज़रूर से सुकून महसूस होगा। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों।